आज की डेट है 23 February 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला आर्टिकल है रेड सी के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? अभी यूरोपियन यूनियन द्वारा रेड सी को प्रोटेक्ट करने के लिए नेवल मिशन लॉन्च किया गया है, इसलिए ये न्यूज़ में है। इस मिशन को समझने से पहले हम बैकग्राउंड समझ लेते हैं कि ये मिशन लॉन्च क्यों किया गया है। इस मिशन को लॉन्च करने के पीछे मेन रीजन था, आप पहले रेड सी की लोकेशन देखो। रेड सी की लोकेशन देखोगे तो आपको ये बात समझ में आ जाएगा कि रेड सी है वो एक इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है। यहाँ से वर्ल्ड का 60 से 70% ट्रेड होता है। ग्लोबल सप्लाई चेन के लिए ये रूट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इंडिया की बात करें तो इंडिया के पर्सपेक्टिव से ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, because कि इंडिया का जो एनर्जी सिक्योरिटी है उसके लिए ये रूट इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इंडिया का ट्रेड यहाँ से बहुत ज़्यादा होता है, एशिया यूरोप सारा ट्रेड यहीं से होता है। अब क्या होता है, यहाँ पर एक देश आता है यमन। यहाँ पर एक रिबेलियन ग्रुप है जिसका नाम है हौथीज। ये होथी रिबेलियन है ना, एक टेरर ग्रुप है। अब ये यहाँ से जाने वाली शिपिंग होती है ना, उसको हाईजैक कर लेता है, उसको कैप्चर कर लेता है, उसके बदले में पैसे मांगता है। ऐसा होथी क्यों कर रहे हैं? होथीज ऐसा इसलिए करते हैं कि उनका कहना है कि इसराइल और जो गाटा, गाजा पट्टी के बीच में अटैक चल रहा है, जो युद्ध चल रहा है, उसमें लोग इसराइल का साथ ना दे, इसराइल के खिलाफ जाके एक्शन ले, इसलिए हौथीज है वो इस प्रकार की गतिविधियाँ कर रहे हैं। तो अब इसको रोकने के लिए, because कि अगर ये सब गतिविधियाँ होती रहेगी ना तो वर्ल्ड का बहुत ही ज़्यादा ट्रेड प्रभावित होगा। ठीक है, अगर यहाँ से शिपिंग नहीं चलेगी तो अफ्रीका से होते हुए आना पड़ेगा, वहाँ से आने में एक तो टाइम ज़्यादा लगेगा, कॉस्ट ज़्यादा लगेगी, because कि कितना दूर पड़ जाता है। अगर वहाँ से आएंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, कॉस्ट ज़्यादा लगेगी, साथ ही साथ में एनर्जी ज़्यादा खर्च होगी, तो इससे नुकसान है। अब इंडिया की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए ये रूट इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड ट्रेड के लिए ये रूट इंपॉर्टेंट है, सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से ये रूट इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ इससे पूरी ग्लोबल सप्लाई चेन प्रभावित हो रही है। तो ये सब देखते हुए यूरोपियन यूनियन द्वारा ये मिशन लॉन्च किया गया है। इस मिशन का नाम है मिशन एस्पाइड। आप इसका नाम याद रखना, मिशन एस्पाइड इसका नाम है, जिसका अर्थ होता है शील्ड। शील्ड की तरह कैसे प्रोटेक्ट किया जाता, वैसे ही इस मिशन का नाम है एस्पाइड, जिसका अर्थ होता है शील्ड। ठीक है, इसके तहत 4 नेवल है वो डिप्लॉय की गई, 4 नेवी है यहाँ पर डिप्लॉय की गई है। ऑब्जेक्टिव क्या है? रेड सी को फ्री नेविगेशन के लिए प्रमोट करना, मतलब रेड सी में फ्री नेविगेशन होनी चाहिए, यही इसका ऑब्जेक्टिव है। इस ऑपरेशन के तहत होथी रिबल से उनके अटैक को रोका जाएगा। ठीक है, अटैक का प्रभाव हमने देख ही लिया, अटैक से क्या होगा, सप्लाई चेन में कमी आएगी और वर्ल्ड का ट्रेड है वो प्रभावित होगा, कॉस्ट इंक्रीज होता है, टाइम इंक्रीज होता है, ग्लोबल सप्लाई चेन प्रभावित होती है। ठीक है, एनर्जी इश्यूज है, इंडिया भी प्रभावित है इससे। ठीक है, ये सारी दिक्कत आ रही है। इससे पहले अमेरिका द्वारा, यूएस द्वारा भी एक मिशन लॉन्च किया गया था, उसका नाम था ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन। ये जो ऑपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन था ना, ये एक मल्टीनेशनल ऑपरेशन था। इसमें 20 प्लस देशों ने भाग लिया था, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, यूएसए, कनाडा है, इन सब देशों ने भाग लिया था। इसके अलावा कुछ यूएसए के अलाई कंट्री, जैसे यूएसए के मित्र देश है, जापान है, जर्मनी है, इन्होंने इससे भाग नहीं लिया था, ये इससे दूर रहे थे। इसी के एवज में क्योंकि इससे दूर रहे थे तो रेड सी में ये मिशन लॉन्च किया गया यूरोपियन यूनियन के द्वारा। तो इसके कारण क्या है, सारे यूरोप के देश शामिल हो जाएंगे, इसीलिए ये यूरोपियन यूनियन द्वारा मिशन लॉन्च किया जिसका नाम है एस्पाइड। एस्पाइड यूरोपियन यूनियन का मिशन है, ठीक है, और प्रोस्पेक्टिव गार्डियन ये यूएस का मिशन है, ठीक है। इन दोनों के अलावा कुछ देश जैसे कि इंडिया है, फ्रांस है, इनके द्वारा सेपरेट मिशन भी लॉन्च किए गए हैं ताकि यहाँ से जो टेंशन चल रही है उसको किसी भी प्रकार से निपटा जा सके। ये हमारा पूरा आर्टिकल था रेड सी के बारे में। रेड सी की लोकेशन आप देख लेना, इसकी नेबरिंग कंट्री कौन सी है, कौन सी कंट्री की बॉर्डर है वो रेड सी से टच होती है। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, यूपीएससी प्रीलिम में क्वेश्चन डेफिनेटली बन सकता है यहाँ से। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है सोरा ओपन एआई के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? अभी ओपन एआई एक कंपनी है जिसने चैट जीपीटी बनाया था, उन्होंने टेक्स्ट टू वीडियो जनरेट करने के लिए एक नया एआई जनरेट किया जिसका नाम है सोरा। समझ में आ गई आपको न्यूज़ कि चैट जीपीटी जिस बनाई थी कंपनी जिनका नाम था ओपन एआई, इनके द्वारा अभी एक नया ओपन एआई सॉफ्टवेयर बनाया गया जिसका नाम है सोरा, ठीक है। या अगर समझ न्यूज़ आपको समझ में आ गई। अब इसके बारे में देख लेते हैं सोरा के बारे में। सोरा जो वर्ड है ना वो जापान का वर्ड है, उसका मतलब होता है स्काई, ठीक है। सोरा एक डिफ्यूजन बेस्ड एआई है। डिफ्यूजन का मतलब ये होता है वैसा मॉडल जो हाई क्वालिटी की इमेज जनरेट कर सके। डिफ्यूजन का मतलब होता है जो अलग अलग मॉडल के एआई होते हैं, ये जो डिफ्यूजन बेस्ड एआई है ना, इसका मतलब होता है ये जो एआई है हाई क्वालिटी की इमेज जनरेट करे, ठीक है। इसे लॉन्च किसने किया है? इसको ओपन एआई एक कंपनी उसके द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। इसी कंपनी ने जो ओपन एआई कंपनी, इसने चैट जीपीटी को लॉन्च किया था, ठीक है। ये टेक्स्ट टू वीडियो जनरेट करने के लिए यूज किया जाएगा। इसके फीचर क्या क्या है? पहले तो टेक्स्ट टू वीडियो जनरेट करेगा, साथ ही साथ में ये कॉम्प्लेक्स एआई सीन जनरेट करेगा, मतलब ऐसे सीन होगा जिसके बारे में आपने सु, सुना नहीं होगा। जैसे आप लिखोगे कुछ भी कि how to prepare UPSC, तो इसका वीडियो जनरेट करके दो, तो वो आपको ऐसा वीडियो जनरेट कर देगा। ऐसा नहीं कि वो वीडियो कहीं इंटरनेट पे पड़ा आपको नहीं, एक अलग से वीडियो जनरेट करके दे देगा। फिर इसका नुकसान ये है कि आपने बोला कि एक स्पीच ऐसी लिख के दो, मतलब ऐसा वीडियो बना के दो जिसमें मोदी जी स्पीच दे रहे हैं किसी और खिलाफ में, तो वो ऐसा ही वीडियो जनरेट करके देगा, तो आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आपने शेयर कर दिया तो लोगों को समझ नहीं आएगा ये वीडियो ओरिजिनल है या एआई ने जनरेट किया। इससे क्या दिक्कत भी आ सकती है, बिकॉज दिक्कत तो सिंपल सी चीज़ है, लोग तो भड़क जाएंगे ऐसा मोदी जी कैसे बोल सकते, कोई पॉलिटिकल लीडर ऐसा किस प्रकार से बोल सकता है, तो इससे दिक्कत आ सकती है। तो इसके कुछ फायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी है। बट हाँ, ओपन एआई है, उनके, उनका कहना है कि हम है ना इस पर पूरी सोच समझ के बनाएंगे, इसके जो भी कंसर्न्स हैं उनको देखते हुए बनाएंगे, ताकि इस प्रकार के कंसर्न है उनको अवॉइड किया जा सके, इस प्रकार के जो जो टेंशन है उसको अवॉइड किया जा सके। तो जो टेक्नोलॉजी आती है उसके देखो फायदे भी होते हैं, नुकसान भी होते हैं, तो उन सबसे तो सोशल मीडिया का यही है ना, फायदे भी है नुकसान, तो उन सबसे बचना ही चाहिए, यही चीज़ें हो सकती, ठीक है। ये अलग अलग स्पीड वगैरह जनरेट कर सकता है। अब ये एक जनरेटिव एआई है। अब जनरेटिव एआई क्या होती है? जनरेटिव एआई वो होती है जो मशीन लर्निंग है, डाटा लर्निंग है, इन सब का यूज़ करके नई प्रकार से कुछ जनरेट करके दे दे। जैसे कि आप चैट जीपीटी में कुछ लिख के दे दो how to prepare for UPSC, तो वो आपको एक नया प्रकार का डेटा अपने खुद से लिख के दे देगी। ऐसा नहीं कि आपको तो तीन चार वेबसाइट जैसे गूगल सब सजेस्ट करता है वैसे सजेस्ट कर, नहीं वो सजेस्ट नहीं, वो सब कुछ एक आंसर लिख के दे देगी आप। तो ये होता है जनरेटिव एआई। तो ये ओपन एआई है ना, उसी का पार्ट है जनरेटिव एआई। इसमें चैट जीपीटी है, गूगल बार्ड है, ये है जनरेटिव एआई के थ्रू यूज किया जाता है। तो ये हमारा आर्टिकल था सोरा ओपन एआई के बारे में। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है रेयर वेडर बर्ड के बारे में। न्यूज में क्यों है? अभी अफ्रीकन मेडिटेरियन वेडर बर्ड जिसका नाम है स्पूर विंग्ड लैपविंग पहली बार इंडिया में स्पॉट की गई है। और इंडिया में कहाँ स्पॉट की गई है? ये इंडिया में अमरावेरी पेट लेक पर, जो कि तेलंगाना में, वहां पर स्पॉट की गई। न्यूज आपको समझ में आ गया। अफ्रीकन मेडिटेरियन एक वेडर बर्ड है जिसका नाम है स्पूर विंग्ड लैपविंग। क्या नाम है? स्पूर विंग्ड लैपविंग। ये पहली बार भारत में देखा गया। भारत में कहाँ देखा गया? ये भारत में अमावेरी पेट लेक जो कि तेलंगाना में वहां पर देखा गया है। दरअसल ये जो है ना वेडर बर्ड, अब वेडर बर्ड क्या होता है? जो कि कीचड़ वगैरह होता है ना वहां पे चल नहीं पाते हैं। ऐसे बर्ड होते हैं जो कीचड़ वगैरह में चल नहीं पाते, उसे वेडर बर्ड कहा जाता है। ठीक है, वेडिंग से लिया गया ये वर्ड। तो ऐसी बर्ड है ना, ये दरअसल भारत में नहीं देखे जाते हैं, भारत में होते ही नहीं है। ये अफ्रीकन और मेडिटेरियन वगैरह रीजन है वहाँ पर देखे जाते हैं, सेंट्रल अफ्रीकन रीजन। तो ये पहली बार भारत में स्पोर्ट किया गया है, इसलिए ये न्यूज़ का विषय बन गया। अब इस बर्ड के बारे में देख लेते हैं। इसको वेडिंग बर्ड यानी कि कीचड़ में चलने से दिक्कत होती है तो इसे वेडर बर्ड भी कहा जाता है। आईयूसीएन की कैटेगरी की बात करें तो ये आईयूसीएन की लिस्ट कैटेगरी में आता है, लिस्ट कंसर्न कैटेगरी, यानी कि चिंता की बात है, काफी अच्छी। हैबिटेट आवास की बात करें तो कहाँ रहते हैं ये? ये सब सहारन रीजन में और सेंट्रल अफ्रीका में पाए जाते हैं। ज़्यादातर ये ना मास रीजन होता है जहाँ पर कीचड़ भी है, पानी है, वहाँ पर दिक्कत होती है, वहाँ पर रहते हैं। और फ्रेश वाटर वहाँ पर पाए जाते हैं, खारे पानी में नहीं, फ्रेश वाटर में ये पाए। ये नेटिव की बात करें तो मिडिल ईस्ट है, मेडिटेरियन रीजन के ये नेटिव वहीं पर पाए जाते हैं। क्या फूड लेते हैं, भोजन क्या करते हैं, खाते क्या हैं? तो ये कार्निवोर्स हैं, ये इंसेक्ट है, वॉर्म है, स्मॉल फिश है, उनको खाते हैं। ठीक है, इसके फीचर्स की बात करें, इसके फीचर क्या है, विशेषता पहचान होगा कैसे, तो इसे पहचानने के लिए इनका जो फेस होता है ना, तो ऊपर से ये ब्लैक होता है, इसके ब्लैक मोर की तरह ऊपर से कलंगी कैसे होती है वैसे इसके ब्लैक ऊपर वाला पार्ट होता है, बीच वाला पार्ट होता है वो व्हाइट पर होता है, इसकी जो पीठ वगैरह होती है वो ब्राउन होती है। तो ब्लैक, ब्राउन और व्हाइट का मिक्सचर होता है। ठीक है, तो पैर होते हैं वो पतले होते हैं, वो लंबे होते हैं, इसीलिए वो कीचड़ में फंस जाते हैं। ठीक है, और इनकी आवाज़ होती है सिक्स सिक्स टाइप की आवाज़ होती है। कभी कभार ये इस प्रकार की भी आवाज़ निकालते हैं, who can do it, he can do it, इस प्रकार की भी ये आवाज़ निकालते हैं। ठीक है, तो ये हमारा जो आर्टिकल था ये था रेयर वेडर के बारे में। अब हम देख लेते हैं इस लेक के बारे में जिसका नाम था अमावेरी पेट लेक। ये लेक है ना कहाँ पर है? तेलंगाना में। ये किस लिए फेमस है? तो यहाँ पर है ना अलग अलग प्रकार के बर्ड आते हैं, साथ ही फिशिंग के लिए काफी फेमस है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल हो गया। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है ज्ञानपीठ अवार्ड 2024 के बारे में। न्यूज में क्यों है? अभी जगतगुरु राम भद्राचार्य जी को और गुलजार साहब को अट्ठावनवें ज्ञानपीठ अवार्ड में सम्मानित किया गया, इसलिए ये न्यूज में। तो एक बार गुलजार साहब के बारे में देख लेते हैं। गुलजार साहब के बारे में तो आप सबने सुना होगा, एक उर्दू के बहुत ही बड़े पोइट थे, इन्होंने हिंदी सिनेमा के लिए काम किया है, इन्होंने सिंग के लिए बहुत ही, जो सिंगिंग होती है उसके लिए बहुत बड़ा योगदान दिया, ठीक है। ये उर्दू पोइट थे, ये भी आप जानते हो। और इनकी एक पोइट की अलग फॉर्म थी जिसे त्रिवेणी पोइट जॉनर कहा जाता था। इस त्रिवेणी पोइट जॉनर में क्या होता था, थ्री लाइन की पोइट होता, तो तीन लाइन में शायरी बोली जाती थी, की जाती। तो थ्री त्रिवेणी पोइट जॉनर है उसके लिए कौन फेमस है, तो उसके लिए है गुलजार साहब है, ठीक है। इनको नाम क्या था, इनका पहला बचपन का नाम था संपूर्ण सिंह कालरा, इनका बचपन का नाम था। और इनके अचीवमेंट की बात करें तो इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिल चुका है 2002 में, दादा साहब फाल्के अवार्ड मिल चुका है 2013 में, पद्म भूषण अवार्ड मिल चुका है 2004 में, पांच बार इनको नेशनल फिल्म अवार्ड भी मिल चुका है। और जय हो के लिए, जय हो जो गाना लिखा गया था ना, वो इन्होंने ही लिखा था, जिसके लिए ऑस्कर अवार्ड भी मिला था। तो इसके लिए इनको ग्रैमी अवार्ड भी मिल चुका है 2009 में, जो कि स्लम डॉग मिलीनियर मूवी का गाना था, काफ़ी अच्छा गाना था, जिसके लिए ऑस्कर भी मिल चुका, ठीक है। तो ये था गुलजार साहब के बारे में। अब हम देख लेते हैं रामभद्राचार्य जी के बारे में। रामभद्रा जी, रामभद्राचार्य जी है ना, ये फाउंडर है तुलसी पीठ, तुलसी पीठ है ना ब्रांच है उनके, ये फाउंडर भी है, हेड भी है, जो कि कहाँ पर है, चित्रकूट। चित्रकूट है मध्य प्रदेश में। इसका जो रामायण में काफी वर्णन हुआ, जो आपने गाना भी सुना होगा चित्रकूट के घाट बाट पर, तो यहाँ पर सबरी जो है ना, रामायण में आपने सबरी एक नाम का कैरेक्टर देखा, वो चित्रकूट से था। तो चित्रकूट मध्य प्रदेश में काफी इंपॉर्टेंट जगह, ठीक है। तो ये फाउंडर थे तुलसी पीठ के, जो कि चित्रकूट में, साथ ही साथ में हिंदू स्पिरिचुअल लीडर है। इन्होंने ये एजुकेटर भी है, राइटर भी है, दो सौ चा-, दो सौ चालीस से ज़्यादा इनको इन्होंने बुक भी। साहित्य में बात करी, इनकी लिटरेरी वर्क के बारे में बात करी तो इन्होंने अष्टवक्रा है, श्री राग कर्प भस्म है, बृहदत्तम है, ऐसी कई इंपॉर्टेंट लिटरेरी कार्य भी किया इन्होंने। ये बहुभाषी यानी पॉलीगेलेट है, बहुत सारी भाषाएं आती है, इनको 22 से ज़्यादा भाषाएं, इसलिए बहुभाषी है। इनका बचपन का नाम गिरधर मिश्रा था। बचपन से ही ये क्या थोड़े 2 साल की एज में इनकी आंखें चली गई, किसी बीमारी की वजह से इनकी आंखें चली गई। और काफ़ी अच्छा इन्होंने काम किया, बाद में लिटरेरी के फील्ड में काम किया था, ठीक है। और हिंदुओं के लिए भी मतलब हिंदू के लिए भी काफ़ी अच्छा काम किया, तो इनको काफ़ी और भी अवार्ड मिल चुके हैं, ठीक है। तो ये पूरा राम भद्राचार्य जी के बारे में। अब एक बार हम ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में देखें। ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1944, 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। और इनको इंस्टीट्यूटाइज नहीं किया, मतलब स्थापना 1944 में हुई थी, बाद में इसको इंस्टीट्यूट बनाया गया था वो 1961 में बनाया गया था। पहला जो ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था वो 1965, 1965 में दिया गया। स्पॉन्सर्ड कौन करता है इसको? स्पॉन्सर्ड करता है भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा इनको स्पॉन्सर्ड किया जाता है। एलिजिबिलिटी क्या है, ये चीज आप याद रखना, बहुत ही मस्ट इंपॉर्टेंट, स्टार लगाना है इस पे। ये है ना, इसके लिए ओनली इंडियन सिटीजन होना जरूरी, भारतीय नागरिक को ही मिलता है ये। फॉरेनर आके ज्ञानपीठ अवार्ड की मांग नहीं, उनको मिल ही नहीं सकती। कहीं भी कोई क्वेश्चन पूछ ले कि ज्ञानपीठ अवार्ड क्या केवल भारतीय को ही मिलता है, तो आप केवल देख के कंफ्यूज, जी हाँ ये ओनली इंडियन सिटीजन को ही मिलता है, या फिर फोकस करके देख, ठीक है। ये हाईएस्ट साहित्य अवार्ड है, देखो अलग अलग होता है ना, ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, तो ये जो ज्ञानपीठ है ये हाईएस्ट साहित्यिक अवार्ड है। हाईएस्ट लिटरेरी अवार्ड कौन सा है? ज्ञानपीठ, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई। ये हर वर्ष एनुअली दिया जाता है, मतलब हर वर्ष ये दिया जाता है, एनुअली दिया जाता है। किसको दिया जाता है? जिसने लिटरेरी के फील्ड में अच्छे काम किया। भारत में 22 भाषा है संविधान में, 22 भाषाओं में प्लस इंग्लिश में, 2013 में इंग्लिश भी ऐड किया गया था, तो 22 भाषाई प्लस इंग्लिश में जिसने अच्छा काम किया उनको ये अवार्ड दिया जाता है।
अवार्ड में क्या दिया जाता है, 21 लाख रुपए दिया जाता है और सरस्वती माता जी है ना, उनकी जो तांबे की रेप्लिका दी जाती है। तो 22 लाख रुपए, 21 लाख रुपए प्लस तांबे की रेप्लिका दी जाती है। ये हमारा पूरा आर्टिकल हो गया ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में। अब नेक्स्ट आर्टिकल हमारा वसुदेव बलवंत फड़के जी के बारे में। न्यूज़ में क्यों है, अभी इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी, इसलिए ये न्यूज़ में एक बार देख लेते हैं वसु-, वसुदेव बलवंत फड़के जी के बारे में। इनको father of Indian arm rebellion कहा जाता है। इंडियन की फार्म स्ट्रगल चल रही थी, हमारा जो बा-, भारत देश है वो आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था। तो पहले क्या होता था, पहले यही चलता था, गांधी जी ने एंट्री करी, आप देखोगे ना स्टार्टिंग में 1857 की क्रांति या उससे पहले देखोगे तो धीरे धीरे क्या होता था, जो भी हमारे उस टाइम के लीडर वगैरह थे ये अंग्रेजों के पास जाते थे, रिक्वेस्ट करते थे कि हमें आज़ादी दे, हमारा काम कर, तो प्रे की अनुनय विनय मतलब प्रे करने की कोशिश करते थे, आप हमारा ये काम कर दो, ये रिफॉर्म ले आओ। बट उससे पहले है ना कोई रिबेलियन नहीं बनना चाहिए। ये जो थे वासुदेव बलवंत फड़के जी, ये उनमें से लीडर थे जिन्होंने सबसे पहले हथियार उठाए, मतलब पहले हथियार उठाने वाले लीडरों में से वसुदेव बलवंत फड़के जी। आपने है ना इनके बारे में सुना भी नहीं होगा, बहुत ही कम वर्णन होता है हिस्ट्री में इनके बारे में। हिस्ट्री में आपने 4-5 लोगों के बारे में सुना, जो हम मॉडर्न हिस्ट्री की बात कर, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की बात कर, तो कुछ ही लोगों के बारे में सुना, इनके बारे में जिक्र नहीं होता बिकॉज की इनका कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा था, उनका इम्पैक्ट देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा था, बट उनको ऐसा यूज नहीं किया गया, ऐसा उनके बारे में हिस्ट्री में बताया नहीं। तो इनके बारे में क्वेश्चन बनना चाहिए और इन पे बारे में क्वेश्चन बनेगा तभी जाके इसके बारे में हिस्ट्री में पढ़ाया जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर थे, इनको father, father of Indian arm rebellion भी कहा जाता है, क्योंकि आर्म रिबेलियन की शुरुआत इन्होंने ही की। ये पहले रेवोल्यूशनरी में से एक थे जिन्होंने क्रांति स्टार्ट की, उनमें से एक थे। ये आर्म रिबेलियन स्टार्ट करने का श्रेय उनको ही जाता है, ठीक है। ये किन से इंस्पायर्ड थे, ये दादा भाई नारोजी है, एम जी रानाडे है, इनसे इंस्पायर्ड थे। इन्होंने क्या किया था, योगदान क्या दिया भारत की फ्रीडम स्ट्रगल में, तो ये गांव-गांव जाकर स्टार्टिंग तब की बात कर रहे हैं, स्टार्टिंग में रिबेलियन स्टार्ट हुआ था, क्रांति स्टार्ट हुई थी, तब ये गांव-गांव जाते थे, लोगों को इंस्पायर करते थे, भाषण देते थे वहां जाके कि आप है ना अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ो, अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध लड़ो। तो तब गांव-गांव जाके ये संगठन बना के काम करते थे, ठीक है। तो उन्होंने पहला रेवोल्यूशनरी आर्मी संगठन का भी गठन किया था 1879 में। उन्होंने पहला एक ऐसा संगठन बना दिया था जो रिवोल्यूशन करने का काम करता, जो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने का काम करता, जिसमें इनकी हेल्प करी थी गोपाल हरि कार्वे, विष्णु गर्दे जी और विष्णु देदार जी ने इनकी हेल्प करी थी। को किसके लिए हेल्प करी थी, इन्होंने एक संगठन बनाया था जिसका नाम था रेवोल्यूशनरी आर्मी संगठन। फिर 1874 में पुणे में इन्होंने नेटिव इंस्टीट्यूट की स्थापना की थी। ये जो नेटिव इंस्टीट्यूट था ना, ये एजुकेट करने का काम करता, महाराष्ट्र के रीजन था ना, वहाँ पर लोगों को एजुकेट करता था। बाद में 1883 मतलब 1883 में इनकी मृत्यु हो गई थी। और इन्होंने रिबेलियन क्यों किया था, रीज़न क्या था, पहला तो रीज़न क्या था, ये इनकी माताजी बीमार हो गई थी और अंग्रेज सरकार उनको मिलना नहीं देना जाना, अंग्रेज सरकार नहीं चाहती थी ये जाके मिले, तो इनको मन में गुस्सा आया कि यार मेरी मम्मी बीमार है, मेरी माताजी की डेथ हो गई है, फिर भी मेरे को मिलने नहीं दिया जा रहा है, तो ये तो गलत है ना। साथ ही साथ में क्या था कि उस टाइम में डेक्कन रीजन में क्या होता, फेमाइन आ गया था, तो फेमाइन आ गया था ना, तो अंग्रेज सरकार ने रेवेन्यू और बढ़ा दिया। एक तो फेमाइन आ चुका है, लोग तो मर रहे हैं, और रेवेन्यू और बढ़ा दिया, इससे भी लोग परेशान हो गए। साथ ही साथ में और भी ऐसी प्रकार की गतिविधियां होती, प्लेग आ गया, अंग्रेज सरकार की गतिविधियां देख के ये बहुत ही ज़्यादा नाराज हो गए। इनका जो गुस्सा था इनको जिन्होंने जनरलाइज किया और अंग्रेजों के विरुद्ध इन्होंने यूज किया। फिर इन्होंने क्या किया, पुणे में सार्वजनिक सभाएं आयोजित की और जो ट्राइबल्स लोग थे उनको आगे बढ़ाया, उनके लिए काम किया, उनको उनके साथ मिलकर इन्होंने लड़ाई लड़ी। तो इनको ट्राइबल का काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिला, जैसे कि भील है, कोली है, रामोसिस है, इन्होंने काफ़ी इनका साथ दिया था। और इनके मेथड की बात करें, किस प्रकार की ये मेथड यूज़ करते थे रिबिलियन के लिए, तो ये क्या करते थे, पब्लिक में जाकर स्पीच देते थे, लेक्चर देते थे, ताकि पब्लिक इनके पक्ष में आ सके। साथ ही साथ में क्या करते, सीक्रेट मीटिंग करते थे अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए, हथियारों से लड़ने के लिए सीक्रेट मीटिंग भी करते थे। ये है ना प्रेयर और पिटीशन के खिलाफ थे कि ऐसे नहीं कि यार हमें राज दे दो, हमारे खिलाफ काम कर लो, हमारे पक्ष में काम कर लो, ये कर लो। इन प्रेयर पिटीशन में बिलीव नहीं करते थे, ये ओनली गोली मारने में, मारो और राज लो, इसमें बिलीव करते थे। इनका साफ कहना था कि रोने से राज नहीं मिलता है, राज लेने के लिए आपको हथियार उठाने पड़े। ये गुरिल्ला वॉरफेयर में एक्सपर्ट थे, जाके मार के फिर वापस गायब हो जाते, तो गुरिल्ला वॉरफेयर में काफी इंस्पायर्ड थे, ठीक है। लूटते थे, लूटिंग ऑपरेशन चलाते थे, जहां पे अंग्रेजों की ट्रेन देखी वहां पर लूट चला देते। स्वदेशी को काफी ज्यादा इन्होंने प्रमोट किया था उस टाइम में, स्वदेशी को प्रमोट, आप योगदान देख रहे हो, ये सारा इनका योगदान, स्वदेशी को उस टाइम में उन्होंने प्रमोट किया था, तो इसमें भी इनका काफी ज्यादा बड़ा योगदान था। तो ये पूरा आर्टिकल था हमारा बलवंत फड़के जी के, इनके लिए था। तो आज की डिस्कशन में इतना था। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। पहले देख लेते हैं ट्रू एंड फॉल्स के। तो आपको कुछ होमवर्क में करके आना है, ठीक है। रेड सी से संबंधित एक क्वेश्चन है वो देख के आना है, फिर स्पूर विंग के बारे में है, फिर ये लेक के बारे में, ये तीन आपको ट्रू फॉल्स के देख के आना है। उसके बाद में आज जो कल के थे हमारे उसमें था पहला आई सी I P C C के बारे में था, तो क्या ये यूनाइटेड नेशन की बॉडी नहीं है, तो ये फॉल्स है, ये यूनाइटेड नेशन की बॉडी है, ठीक है। दूसरा था ये national commission for schedule caste के बारे में था, ये commission present to the parliament annually, कि ये पार्लियामेंट को रिपोर्ट प्रेजेंट करता नहीं, ये राष्ट्रपति को रिपोर्ट प्रेजेंट करता, तो दूसरा भी फॉल्स। तीसरा है सेनेगल रीजन के बारे में, साउथ अमेरिका का है, नहीं ये अफ्रीका का है, साउथ अमेरिका अफ्रीका का है, तो तीसरा भी फॉल्स है। चौथा है बुबोनिक प्लेग के बारे में, तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और ये इससे होता है, तो जी हाँ ये ट्रू है। तो तीन फॉल्स है ऊपर वाले और चौथा ये ट्रू है। फिर आपको ये अवार्ड में संबंधित है, ज्ञानपीठ अवार्ड से संबंधित जो कल का होमवर्क था उसका आंसर है कि पहला ये इंडियन सिटीजन को दिया जाता है, तो हाँ पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, आपको करेक्ट चूज करना, तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा ये इंग्लिश के लिए नहीं दिया जाता, तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, हाँ इंग्लिश भी इसमें इंक्लूड है। तीसरा है ये कंट्रीब्यूशन करने के लिए इंडियन लिटरेचर में कंट्रीब्यूशन किया उनको दिया जाता है, तो तीसरा करेक्ट है, इसमें सी आएगा, वन एंड थ्री दोनों करेक्ट है, ठीक है, तो इसमें सी सही। फिर नेक्स्ट जो है उसमें आपको इनकरेक्ट चूज करना है, ये है वसुदेव फलके, फड़के जी के बारे में, तो ये दादा भाई नारोजी से इंस्पायर थे, एम जी रानाडे से इंस्पायर थे, तो हमने अभी देखा ये इन दो इंस्पायर थे। फिर है father of Indian arm rebellion माना जाता है इनको, जी हाँ दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा है तो डी होगा, नाइदर ए नॉर टू, ठीक है, इसमें डी सही हो। फिर दो होमवर्क है आपको देख के आना है। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discuss.